हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel respect villager 07 पे। दोस्तों इस वीडियो में मैं आप लोग बताने वाला हूं Cartoon Channel के लिए कौन सी category को सेलेक्ट करें। अगर दोस्तों आप लोगों ने अपने चैनल के लिए सही category को सेलेक्ट नहीं किया तो दोस्तों आप लोगों के वीडियो को YouTube जो है सही ऑडियंस तक नहीं सेंड करता है और आप लोगों के वीडियोस पे व्यूज भी कम आते हैं और आप लोगों का व्यूज डाउन होता जाता है। अगर दोस्तों आप लोग अपने चैनल के सही category को सेलेक्ट कर लेते हैं तो YouTube आपके वीडियो को आपके सही ऑडियंस के पास भेजता है और आपके वीडियोस पे व्यूज बढ़ जाते हैं, जिससे कि आपके वीडियो पे जो है हजारों लाखों में व्यूज आने लगते हैं। मेरे वीडियो पे इन तक बने रहिएगा। चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कर लें और मेरे वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। सबसे पहले दोस्तों आप लोगों को अपने वाई टी स्टूडियो ऐप को ओपन कर लेना है। ऐप को ओपन करने के बाद आप लोगों को डायरेक्टली अपने कंटेंट में आ जाना है और दोस्तों आप लोगों को अपने कंटेंट के ऊपर क्लिक कर लेना है। जैसे दोस्तों आप लोग अपने कंटेंट के ऊपर क्लिक करते हैं आप लोगों को देखने को मिलेगा ऊपर में एक पेंसिल का आइकन। आप लोगों को सिंपली पेंसिल के आइकन के ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आप लोगों को नीचे देखने को मिलेगा यहाँ पर more options, tag, shorts, remix, category. दोस्तों आप लोगों को सिंपली मोर ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर लेना है। क्लिक करते ही दोस्तों आप लोगों के स्क्रीन पे मोर ऑप्शंस ओपन हो जाएगा। अब दोस्तों आप लोगों को देखने को मिलेगा ऊपर में थर्ड नंबर पे category. दोस्तों आप लोगों को सिंपली अपने category के ऊपर क्लिक कर देना है। category के ऊपर क्लिक करते ही आप लोगों के स्क्रीन पे बहुत सारा category देखने को मिल जाता है। अगर दोस्तों आप लोग एक कार्टून क्रिएटर है तो आप लोगों के लिए मैं तीन ठो category को सजेस्ट करूंगा। सबसे बेस्ट category दोस्तों लास्ट वाला होने वाला है। दोस्तों पहला जो category है वो है कॉमेडी। अगर आप लोग एक कार्टून क्रिएटर है तो आप लोग दोस्तों कॉमेडी को भी सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक। या फिर चाहे दोस्तों तो आप लोग Cartoon Channel के लिए इंटरटेनमेंट को भी सेलेक्ट करके रख सकते हैं। लेकिन दोस्तों Cartoon Channel के लिए सबसे बेस्ट जो ऑप्शन होगा वो दोस्तों आप लोगों के लिए होने वाला है फिल्म एंड एनिमेशन। तो दोस्तों मैं आप लोगों को यही सजेस्ट करूंगा कि अगर YouTube पे आप लोग एक Cartoon Channel बनाते हैं तो आप लोगों के लिए सबसे बेस्ट category जो है वो है फिल्म एंड एनिमेशन। तो दोस्तों आप लोगों को सिंपली फिल्म एंड एनिमेशन अपने Cartoon Channel के लिए सेलेक्ट कर लेना है। तो आप लोगों को यहाँ से बैक आना है। बैक आने के बाद सिंपली आप लोगों को सेव के ऊपर में क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही दोस्तों आप लोगों का category यहाँ पर सेलेक्ट हो जाता है। हम लोग अपने Cartoon Channel के लिए कुछ इस तरह से category को सेलेक्ट करते हैं। आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।